दोस्तों, आपका स्वागत है UWD stories चैनल पर। आज की स्टोरी बहुत ही मजेदार होने वाली है। पिशाचिनी की प्रेम की अनोखी कहानी। यह उपन्यास नरेंद्र नवप्रभात की हैं, तो अपने कानों में एयरफोन और हेडफोन लगा लीजिए। चलते हैं कहानी की ओर। नमस्कार, मैं रमेश राजदेव होम शॉप में आपका स्वागत करता हूं। बताइए, मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं? इस बार भी कुछ देर की खामोशी के बाद दूसरी तरफ से कोई भी जवाब नहीं मिलता। थोड़ा ऊंचा बोलते हुए, नमस्कार, मैं रमेश राजदेव होम शॉप में आपका स्वागत करता हूं। बताइए, मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं? इस बार भी कुछ देर की खामोशी के बाद दूसरी तरफ से कोई भी जवाब नहीं मिलता। माफ करिएगा, आपकी तरफ से कोई भी उचित रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है, इसलिए मुझे आपकी कॉल डिस्कनेक्ट करनी पड़ रही है। होम शॉप में कॉल करने के लिए धन्यवाद। इतना कहते ही रमेश कॉल को डिस्कनेक्ट करके अपने कान से लगे हेडफोन को उतार देता है और झुंझलाते हुए पास में बैठे अपने दोस्त अजय से कहता है, अरे यार, पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं, इतना फालतू टाइम इन सबके पास है, जब कुछ बोलना ही नहीं है तो फिर यहां पर कॉल क्यों करते हैं? अजय मुस्कुराते हुए, अरे छोड़ना, मेरे पास भी आती है ऐसे तो, पता नहीं कितनी कॉल मेरे पर क्या करोगे, ये तो अपना काम ही है तो करना ही पड़ेगा, क्या फर्क पड़ता है। ऐसा है, आओ चलो डिनर कर लिया जाए, ग्यारह बज गए हैं, फिर कॉल अटेंड करेंगे आराम से। रमेश, हाँ भूख तो मुझे भी लग रही है, चलो अपने खड्डूस टीम लीडर को बोल देते हैं आधे घंटे का ब्रेक चाहिए। अजय, नहीं नहीं, देख तू मत बोल, नहीं तो तू फिर से उससे उलझ जाएगा। ऐसा है, मैं जा रहा बोलने। रमेश मुस्कुराते हुए, हाँ ठीक है जा। फिर टीम लीडर अजय की बात सुनकर कहता है कि ज्यादा से ज्यादा बीस मिनट, उससे ज्यादा नहीं, जल्दी जा और तुरंत वापस आकर लॉग इन करो। अजय और रमेश जल्दी से कैंटीन की तरफ जाने लगते हैं। रमेश, तू चल, मैं बस दो मिनट में बाथरूम से आता हूं। अजय, जल्दी आना। रमेश बाथरूम की तरफ कुछ कदम चलने के बाद जैसे ही बाथरूम का दरवाजा खोलता है, वैसे ही एक ठंडी हवा का दबाव रमेश से अचानक टकरा जाती है। रमेश को थोड़ा ठंड भी लगने लगती है। वह तुरंत ही अपने दोनों हाथ आपस में रगड़ते हुए कहता है कि यहां का टेम्परेचर इतना कम कर दिया है कि यहां इतनी ठंड लग रही है। रमेश अपना मुंह धोने लगता है। मुंह धोने के बाद अचानक से रमेश जैसे ही आईने में देखता है और फिर वापस से अपना मुंह नीचे करके हाथ धोने लगता है। फिर सहरसा ही सोचता है कि अरे अभी आईने में जब मैंने अपना मुंह धोकर देखा था तो ऐसा लगा कि जैसे कोई लड़की मेरे पीछे खड़ी है। वह तुरंत ही पलटकर पीछे की तरफ देखता है, मगर वहां पर कोई भी नहीं रहता। तभी दरवाजा खुलता है, दो लड़के और अंदर की तरफ आ जाते हैं और आईने के सामने खड़े हो जाते हैं। रमेश रुमाल से अपना मुंह पोंछते हुए कैंटीन की तरफ चला जाता है। अजय, यार दिया, बैठो जल्दी पांच मिनट तो तुमने वैसे ही खराब कर। अजय और रमेश रात का खाना खाने लगते हैं। रात के ग्यारह बजकर पांच मिनट हो रहे थे। कैंटीन में और भी लोग झुंड बनाकर साथ में खाना खा रहे थे, तो कुछ लोग अकेले अकेले खा रहे थे। खाना खाते खाते अजय और रमेश आपस में बात भी कर रहे थे। तभी रमेश अजय से, यार अभी मैं बाथरूम में जब मुंह धो रहा था तभी मुझे आईने में देखकर ऐसा लगा कि जैसे कोई लड़की मेरे पीछे खड़ी है, लेकिन जब मैंने पीछे की तरफ देखा तो वहां पर कोई भी नहीं था। अजय हंसते हुए, तेरे पीछे कोई लड़की खड़ी है, ये तूने आईने में देखा था, लेकिन जब तूने पीछे देखा तो तेरे पीछे कोई नहीं था। पागल हो गया है क्या? जेंट्स टॉयलेट में लड़की कैसे जा सकती है? कुछ भी बोलता है। रमेश, अरे नहीं, मैं एकदम सही कह रहा हूं यार, देखा आईने में। रमेश, हाँ बिल्कुल। अजय हंसते हुए, मैंने फिर से इसीलिए पूछा कि तुमने कहां देखा? तुमने आईने में देखा, लेकिन पीछे वह नहीं दिखी, यही कहना चाहते हो ना? रमेश, हाँ हाँ भाई बिल्कुल सही, यही बात है। अजय, कल कोई डरावनी मूवी देख लिए थे क्या? रमेश, नहीं तो। अजय, तो फिर परसों देखे होंगे। रमेश, नहीं अजय, थोड़ा गुस्से में, अरे तो कभी तो देखे होंगे, पिछले जन्म में, अगले जन्म में, एक साल, दो साल, पांच साल, कभी तो देखे हो। अक्सर फिल्मों में ऐसा ही होता है, एक कोई चुड़ैल होती है, आईने में दिखती है। रमेश, वैसे तो मैंने बहुत सारी डरावनी मूवी देखी है, लेकिन हाल फिलहाल में तो कोई भी नहीं देखी। अजय, कभी कभी भ्रम भी तो हो जाता है। रमेश विश्वास दिलाते हुए, मेरी बात का विश्वास करो, मैंने एक लड़की को आईने में अपने पीछे खड़ी हुई देखा था। अजय, चलो अच्छा मैं मान भी लेता हूं, पर क्या तुमने दोबारा से आईने में देखा? रमेश, नहीं अजय। क्यों नहीं देखा? रमेश, क्योंकि तभी कुछ लोग आकर आईने के सामने खड़े हो गए, तो मैं रूमाल से अपना मुंह पोंछता हुआ यहां आ गया। अजय, अरे जब बाकी लोग आईने के सामने खड़े रहे होंगे तो उनके साथ भी तो ऐसा हुआ होता, और अगर कुछ ऐसा हुआ होता तो तभी उनमें से किसी ने कुछ कहा होता, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, इसलिए फालतू परेशान मत हो, ये सब भ्रम है। चलो अब लगभग 25 मिनट हो गए, आओ अब चले, नहीं तो वह हरामखोर टीम लीडर चिल्लाएगा। रमेश, हाँ चल, और वैसे भी मुझे फालतू का झगड़ा अच्छा भी नहीं लगता। अजय और रमेश वापस से अपनी जगह पर बैठकर कॉल लेने लगते हैं। रात के एक बजे, रमेश, चल भाई, आज का तो हो गया, शिफ्ट ओवर हो गई हम लोगों की, चल, अब घर चलते हैं। रमेश अपना हेडफोन सिस्टम के पास रख देता है, फिर एक अंगड़ाई लेते हुए खड़ा हो जाता है। दोनों टीम लीडर को बोलकर वहाँ से जाने लगते हैं, जैसे ही लिफ्ट के पास पहुँचते हैं। अजय घबराते हुए, अरे यार मेरा वॉलेट वहीं रह गया, ऐसा है तुम चलो पार्किंग में, मैं तुरंत अपना वॉलेट लेकर वहीं आता हूँ। रमेश लिफ्ट का बटन दबा देता है। लिफ्ट आकर रुक जाती है। लिफ्ट का दरवाजा खुलता है। लिफ्ट के अंदर एक लड़की लिफ्ट के दरवाजे की तरफ पीठ करके खड़ी रहती है, जिससे कि उसका चेहरा रमेश को दिखाई नहीं देता। रमेश लिफ्ट के अंदर चला जाता है और जीरो नंबर पार्किंग बेसमेंट के लिए दबा देता है। दरवाजा बंद हो जाता है। लिफ्ट चलने लगती है। रमेश उस लड़की को चुपके से देखने का प्रयास करता है, मगर सफलता उसके हाथ नहीं लगती। तभी अचानक से लिफ्ट का दरवाजा खुल जाता है। सामने बेसमेंट के पार्किंग में खड़ी गाड़ियाँ दिखाई दे रही थीं। रमेश लिफ्ट से बाहर की तरफ आता है। कुछ कदम चलने के बाद रमेश लिफ्ट की तरफ वापस पीछे मुड़कर देखता है। लिफ्ट एकदम खाली रहती है। रमेश अचंभित होते हुए, कहाँ गई? अरे कहाँ गई वो? रमेश डरते हुए चारों तरफ बड़ी ही जल्दी जल्दी देखता है, लेकिन वह लड़की कहीं भी दिखाई नहीं देती। रमेश बदहवास हालत में भागते हुए अपनी बाइक स्टार्ट करके वहाँ से बाहर की तरफ एक दुकान के पास चला जाता है। वहाँ काफी लोग खड़े रहते हैं। रमेश अपने माथे का पसीना पोंछते हुए अपने बैग से पानी की बोतल निकालता है और पानी जल्दी जल्दी पीने लगता है। उसकी साँसें काफी तेज चल रही थीं। वह अपने आप को संभालने की कोशिश कर ही रहा था, तभी किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। रमेश कांपते हुए पीछे मुड़कर के, कौन? अजय, अरे मैं हूँ, क्या हुआ? तू इतना डरा हुआ क्यों लग रहा है? और मैंने कहा था कि पार्किंग में ही रहना, तुम यहाँ आ गए लगी थी। क्या ये ले फूंक ले, सिगरेट पीने की ज्यादा तलब। रमेश सिगरेट बहुत ही जल्दी जल्दी पीने लगता है। अजय आराम से, इतना हड़बड़ा क्यों रहा है? रमेश बिना कुछ बोले एक सिगरेट पूरा पी लेता है। एक दूसरी सिगरेट और पीने का मन है, लेकर आ जल्दी। अजय, अरे तुझे क्या हो गया है रमेश? प्लीज अजय एक सिगरेट और रमेश को देता है। रमेश दूसरी सिगरेट पीने के बाद अपनी बाइक स्टार्ट कर लेता है। अजय अपनी बाइक स्टार्ट कर लेता है। तू ठीक तो है? कोई दिक्कत तो नहीं रमेश? हाँ हाँ सब ठीक है, मिलेंगे, चलता हूँ कल।
अजय, ओके अजय और रमेश दोनों अपने अपने फ्लैट पर चले जाते हैं। रमेश चुपचाप जाकर सो जाता है। रमेश सुबह लगभग दस बजे सोकर उठता और फिर घर का बाकी काम करने लगता है। रमेश के ऑफिस का शिफ्ट शाम के साढ़े चार बजे से रात के एक बजे तक थी, जिसमें तीस मिनट का डिनर ब्रेक था। तो रमेश हमेशा अपने फ्लैट से लगभग चार बजे ही ऑफिस के लिए निकलता था। लगभग पंद्रह मिनट में वह ऑफिस पहुंच जाता था। अगले दिन रमेश अपने ऑफिस समय पर पहुंच जाता है। वह अपनी बाइक पार्किंग में खड़ी करके जैसे ही लिफ्ट की तरफ मुड़ता है, उसे पिछली रात की घटना याद आ जाती है। वह तुरंत ही जल्दी जल्दी चलते हुए वहां से हटकर सीढ़ियों के रास्ते अपने ऑफिस में जाने की कोशिश करता है। तभी एक मीठी सी आवाज, हेलो रमेश, थोड़ा सहम सा जाता है। रमेश पीछे पलटकर देखता है। एक सुंदर सी लड़की परेशानी वाला मुंह बनाकर खड़ी थी। रमेश, आपने मुझे बुलाया? वह लड़की, हाँ। ये होम शॉप का पोस्ट पेड डिपार्टमेंट कहाँ है? रमेश, आइए मेरे साथ, मैं भी होम शॉप में जॉब करता हूं, लेकिन प्रीपेड डिपार्टमेंट में। मेरा ऑफिस सेकंड फ्लोर में है और जहां आप जाना चाहती हैं वह तीसरे फ्लोर पर है। वह लड़की, अच्छा तो यहीं से जाना है क्या? रमेश, नहीं, ऐसा नहीं है। वैसे दो रास्ते हैं जाने के, पहला लिफ्ट और दूसरा ये सीढ़ी। वह लड़की, तो क्या लिफ्ट खराब है क्या? रमेश, नहीं तो वह लड़की, तो फिर आप यहां से क्यों जा रहे हो? रमेश बहाना बनाते हुए, थोड़ा सा वर्कआउट हो जाता है इसी बहाने। वैसे आपकी नई ज्वाइनिंग है क्या? वह लड़की, हाँ, आज पहला दिन है ट्रेनिंग का, चौदह दिन की ट्रेनिंग है, उसके बाद सर्टिफिकेशन, फिर सीधे फ्लोर पर। अब तक तो यही बताया गया है। Ramesh, O N L the best, आइए चलते हैं। रमेश और वह लड़की साथ साथ सीढ़ी चढ़ने लगते हैं। वह लड़की, आपका नाम क्या है? रमेश, जी मेरा नाम हूं रमेश है, मैं सेल्स एग्जीक्यूटिव। वह लड़की, मेरा नाम रचना है। वैसे आप लोगों का काम क्या है? रमेश, हम लोगों के पास कस्टमर के कॉल आते हैं तो उनके पसंद का सामान बुक कर देते हैं, बस यही काम है, हम लोग कस्टमर को कॉल नहीं कर सकते हैं। रचना, ओह, तो आपको यह भी पता होगा कि हम लोगों का काम क्या होगा। रमेश, हाँ, आप लोगों के पास जब कस्टमर का कॉल आएगा तब आप लोगों को उनकी शिकायत सुननी पड़ेगी और उसको सॉल्व करना पड़ेगा। आपका एक्चुअली कंप्लेंट डिपार्टमेंट है। रचना, तब तो काम आसान सा लग रहा है। इसी तरह वे दोनों बात करते करते सेकंड फ्लोर तक पहुंच जाते हैं। रमेश, ऐसा है, अब मेरा फ्लोर आ गया, आप ऐसे ही चले जाइए, अगला फ्लोर आपका ही है, ठीक है ना? रचना, ओके thank you.
रमेश जाकर अपने सिस्टम के पास बैठ जाता है। अभी दस मिनट बाकी थे, साढ़े चार बजने में। ए, तभी अजय भी आ जाता है। अजय, कल तुझे क्या हो गया था? काफी परेशान सा लग रहा था। रमेश, कुछ नहीं अजय, कुछ तो था रमेश। नहीं कुछ नहीं बोल। अजय, डांटते हुए, अरे बोल रमेश, ठीक है बताता हूं मगर तुम मेरी बात किसी को बताना मत। अजय, अरे हां चल बोल रमेश। पिछली रात की लिफ्ट वाली बात अजय को विस्तार से बता देता है। अजय हंसने लगता है, भाई तू सच सच बता, तूने कौन सी मूवी देखी थी? मैं भी देखूंगा यार। रमेश गुस्से में, मैं मजाक नहीं कर रहा और ना ही मेरा कोई भ्रम था। तभी टीम लीडर आवाज लगाता है, जल्दी जल्दी सभी लोग लॉगिन हो जाओ, काम स्टार्ट करो, जल्दी जल्दी। रमेश कॉल पर, नमस्कार, मैं रमेश, राजदेव होम शॉप में बताइए मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं? आपका स्वागत करता हूं। कुछ देर की खामोशी के बाद दूसरी तरफ से कोई भी जवाब नहीं मिलता। नमस्कार, मैं रमेश राजदेव होम शॉप में आपका स्वागत करता हूं। बताइए मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं? इस बार भी कुछ देर की खामोशी के बाद दूसरी तरफ से कोई भी जवाब नहीं मिलता। थोड़ा ऊंचा बोलते हुए, नमस्कार, मैं रमेश राजदेव होम शॉप में आपका स्वागत करता हूं। बताइए मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं? इस बार भी कुछ देर की खामोशी के बाद दूसरी तरफ से कोई भी जवाब नहीं मिलता। माफ करिएगा, आपकी तरफ से कोई भी उचित रिस्पांस नहीं मिल पा रहा है, इसलिए मुझे आपकी कॉल डिस्कनेक्ट करनी। तभी रुको रुको की आवाज दूसरी तरफ से आती है। रमेश, क्या आप मुझे सुन पा रही हैं? दूसरी तरफ से, हाँ रमेश जी बताइए मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं? दूसरी तरफ से, क्या वाकई आप मेरी सहायता करेंगे? रमेश, जी जी बिल्कुल, मैं आपकी सहायता करूंगा। दूसरी तरफ से, वादा करते हो रमेश, अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए, जी जी बिल्कुल। दूसरी तरफ से, तो आप मेरी सहायता करेंगे तो ठीक है, अच्छी बात है, आपने मुझसे वादा भी किया है, ये तो और भी अच्छी बात है। तो बात दरअसल ये है कि मैं आपसे मोहब्बत करती हूं। कुछ देर की खामोशी के बाद रमेश, जी माफ करिएगा, जानकारी चाहिए, क्या आपको होम शॉप से संबंधित कोई दूसरी तरफ से? मुझे तो बस आपसे संबंधित जानकारी चाहिए। रमेश, अगर आप ऐसे ही बात करेंगी तो मुझे आपकी कॉल डिस्कनेक्ट करनी पड़ेगी। दूसरी तरफ से, हे बेरहम इंसान, तुम इतने निर्दयी कैसे हो सकते हो? रमेश, आपकी तरफ से कोई भी उचित रिस्पांस नहीं मिल रहा है, इसलिए आपकी कॉल डिस्कनेक्ट करनी पड़ रही है। दूसरी तरफ से, रुको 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 रुको, अरे आपने मुझसे वादा किया है मेरी सहायता करने के लिए, मैं ऐसे ही जाने नहीं दूंगी। रमेश, माफ करिएगा, मैंने कहा था कि होम शॉप से संबंधित मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं। दूसरी तरफ से मुस्कुराते हुए, आपने कहा था कि मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं, और जब मैंने कहा कि क्या वाकई आप मेरी सहायता करेंगे तो आपने कहा जी बिल्कुल मैं आपकी सहायता करूंगा। रमेश, जी मैंने आपको होम शॉप से संबंधित सहायता करने के लिए कहा था, मेरा मतलब यही था। दूसरी तरफ से, लेकिन आपने उस समय होम शॉप नहीं कहा था, अब आप मुझसे वादा भी कर चुके हैं। रमेश गुस्से में, अच्छा बताइए मैं आपकी क्या सहायता करूं? दूसरी तरफ से, अब समझे तो बात दरअसल यह है कि देखो मैं आपसे मोहब्बत करती हूं, तो आप भी मुझसे मोहब्बत करिए। रमेश जल्दी जल्दी बोलते हुए और सामने वाले की बात को अनसुना करते हुए, आपकी तरफ से कोई भी उचित रिस्पांस नहीं मिल पा रहा है, इसीलिए आपकी कॉल डिस्कनेक्ट की जाती है। होम शॉप में कॉल करने के लिए धन्यवाद। इतना कहते ही रमेश कॉल डिस्कनेक्ट करके हेडफोन उतार देता है और अजय से इशारे में कहता है कि आज पहली कॉल ही खराब थी, दिमाग खराब हो गया। अजय भी इशारे में कहता है, कोई बात नहीं, आगे की कॉल लो। रमेश फिर से हेडफोन लगाकर कॉल लेने लगता है। लगभग दो घंटे के बाद अजय रमेश से, चल डिनर ब्रेक। टीम लीडर से इशारे में ब्रेक ले लिया है। अजय और रमेश कैंटीन की तरफ जाने लगते हैं। रमेश, तू चल, मैं बाथरूम से आता हूं। अजय, ठीक है जल्दी आ, हाँ दो मिनट के अंदर, अब कोई दूसरी कहानी मत बनाना, जल्दी। रमेश जैसे ही बाथरूम का दरवाजा खोलता है, फिर से कल की तरह ठंडी हवा का दबाव रमेश को महसूस होता है। वह अपने हाथ को रगड़ते हुए आगे की तरफ चला जाता है। रमेश मुंह तो धोता है, लेकिन आईने में खुद को जानबूझकर नहीं देखता और जल्दी से अपना मुंह पोंछते हुए वापस कैंटीन की तरफ चला जाता है। कैंटीन में अजय, आज तुमको तुम्हारी आईने वाली गर्लफ्रेंड मिली थी। रमेश, मैंने आईना ही नहीं देखा। अजय हंसते हुए, और लिफ्ट वाली। रमेश, क्या फालतू का मजाक करते हो? अजय, वाकई तुम बहुत ही बेरहम और निर्दयी हो। कोई तुम्हारा इंतजार इतनी शिद्दत से करता है और तुम हो कि रमेश, हम्मम याद आया आज जब मेरी पहली कॉल थी तो उसने भी मुझे बेरहम और निर्दयी ही कहा था। अजय, अच्छा तो अभी नई कहानी क्या है, खाना खाते खाते बताते रहो। रमेश पहली कॉल वाली बात अजय को विस्तार से बता देता है। अजय, हाँ हाँ, अरे ये सब फन कॉलर होते हैं, कभी कभी तो बहुत ही अजीब अजीब सी बातें करते हैं, हंसी भी तो बहुत आती है, लेकिन उस समय कॉल पर हंस भी नहीं सकते। क्या करोगे, जस्ट इंजॉय it. थोड़ी देर के बाद रमेश, अब चलो चला जाए, समय हो गया।
अजय और रमेश वापस से अपने सिस्टम के पास जाकर कॉल लेने लगते हैं। नमस्कार, मैं रमेश, राजदेव होम शॉप में आपका स्वागत करता हूँ। बताइए, मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूँ? दूसरी तरफ से, बेरहम और निर्दयी इंसान, आज तुमने मुझे देखा भी नहीं। रमेश, माफ करिएगा, मैं आपकी बात समझ ही नहीं पा रहा हूँ, कृपया विस्तार से बताइए। दूसरी तरफ से, आज मुझको आईने में देखा क्यों नहीं? रमेश, कौन से आईने की बात आप कर रही हैं? दूसरी तरफ से, बाथरूम का आईना, जहाँ पर कल तुमसे मेरी नजर मिली थी। रमेश डरते हुए, कौन हो तुम? दूसरी तरफ से, तुम्हारी मोहब्बत। रमेश डर के मारे कॉल डिस्कनेक्ट कर देता है। रमेश बदहवास सा बस बैठा ही रहता है। कुछ देर के बाद टीम लीडर उसके पास आता है। टीम लीडर तेजी में, रमेश कॉल क्यों नहीं ले रहा? रमेश, सर मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, मुझे इस समय छुट्टी चाहिए। टीम लीडर, नहीं, अभी नहीं मिलेगी। रमेश खड़ा होकर थोड़ी तेजी के साथ बोलते हुए, सर प्लीज प्लीज, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे छुट्टी चाहिए। टीम लीडर, मैं तो नहीं दूंगा, जाकर एचआर से बात कर लो। रमेश एचआर के पास जाता है। एचआर, क्या हुआ? रमेश, सर मेरी एक कंप्लेन है और एक रिक्वेस्ट। एचआर, हाँ बोलो रमेश। सर रिक्वेस्ट ये है कि सर मुझे आज के लिए छुट्टी चाहिए। एचआर, क्यों रमेश? सर मेरा बीपी अचानक से बहुत लो हो गया है, मुझे चक्कर आ रहा है। एचआर, चलो ठीक है, जाओ, जूस वगैरह कुछ पी लो, खाने पीने का ध्यान दिया करो। रमेश, सर अब मेरी कंप्लेन ये है कि मेरा टीम लीडर आप बदल दो। एचआर, ऐसा ऐसा क्यों रमेश? सर ये रही मेरी लॉगिन आईडी, आप मेरा परफॉर्मेंस देख लो, सबसे अच्छा है। फिर भी मेरा टीम लीडर मुझसे सीधे मुंह बात ही नहीं करता। रमेश की बात सुनकर एचआर रमेश की लॉगिन आईडी से उसका परफॉर्मेंस देखता है। वाकई रमेश बहुत अच्छा परफॉर्मर रहता है। एचआर खुश होते हुए, ठीक है, मैं आपका टीम लीडर बदल देता हूं। कल से आपका टीम लीडर दुर्गेश होगा। कल से तुम दुर्गेश के ग्रुप में लॉगिन करना, ठीक है? और कोई दिक्कत रमेश? मुस्कुराते हुए, नहीं सर, बाकी सब ठीक है, थैंक यू सर। इतना कहते ही रमेश वहां से अजय के पास चला जाता है। अजय इशारे से पूछता है, क्या हुआ? रमेश इशारे से बताता है कि वह फ्लैट पर जा रहा, तबीयत ठीक नहीं लग रही, कल आऊंगा। अजय इशारे से कहता है, ठीक है। रमेश वहां से जाने लगता है। वह लिफ्ट के पास रुकता है, फिर से उसे पिछली बात याद आने लगती है। फिर वह जल्दी जल्दी सीढ़ियों से जाने लगता है। तभी पीछे से एक आवाज आती है, हेलो रमेश, हेलो रमेश। रुककर पीछे देखता है, वही लड़की रचना खड़ी रहती है। रचना, कहाँ जा रहे हो रमेश? फ्लैट पर। रचना, क्यों रमेश, आज थोड़ी तबीयत सही नहीं लग रही है। रचना, ओ तो आओ लिफ्ट से चलते हैं। रमेश कुछ सोचता है, फिर रचना के पास चला जाता है। रचना लिफ्ट का बटन दबा देती है, लिफ्ट आकर खड़ी हो जाती है, दरवाजा खुलता है, लिफ्ट के अंदर कोई भी नहीं रहता। रमेश मन ही मन खुश होता है। रचना और रमेश लिफ्ट के अंदर चले जाते हैं। रमेश जीरो नंबर दबा देता है। लिफ्ट नीचे की तरफ जाने लगती है। अचानक से एक झटका लगता है। लिफ्ट अचानक से रुक जाती है। लिफ्ट की लाइट भी बंद हो जाती है। रमेश डरते डरते अपना मोबाइल निकालता है और टॉर्च जलाता है। रचना, ये क्या हुआ? और तुम इतना डर क्यों रहे हो रमेश? नहीं नहीं, कुछ नहीं। रचना, क्या यह लिफ्ट ऐसे ही यहां पर बंद हो जाती है? रमेश, पता नहीं, पहले तो मेरे साथ यहां ऐसे नहीं हुआ। रचना, फिर आज कैसे रमेश? अरे मेरे मोबाइल में नेटवर्क भी नहीं है, किसी को फोन भी नहीं कर सकता। तुम्हारे पास मोबाइल है, देखो सिग्नल हो तो। रचना, ना यार, मेरे पास तो मोबाइल ही नहीं है। रमेश, वैसे तुम कहाँ जा रही हो? अभी तो तुम्हारी शिफ्ट ओवर नहीं हुई होगी। रचना, आज मेरी भी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी और वैसे भी आज इंडेक्स था तो मैं छुट्टी लेकर चली आई। रमेश, तुम इतनी रात को कैसे जाओगी? रचना, कोई कैब बुक कर लूंगी। रमेश, रहती कहाँ हो? रचना, सेक्टर पैंसठ। रमेश, वैसे मैं सेक्टर सत्तर में रहता हूं, मैं अपनी बाइक से आता जाता हूं। अगर तुम्हें ऐतराज ना हो तो मैं तुम्हें सेक्टर पैंसठ छोड़ सकता हूं। रचना मुस्कुराते हुए, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। रमेश, जब यहां से निकलते हैं तो पहले सेक्टर पैंसठ ही आता है, उसके बाद सेक्टर सत्तर, तो वैसे ही मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। रचना मुस्कुराते हुए, ठीक है। तभी अचानक से लिफ्ट की लाइट जल जाती है। लिफ्ट चलने लगती है। दरवाजा खुलता है। सामने बेसमेंट की पार्किंग में अपनी बाइक स्टार्ट करके रमेश रचना को बैठने के लिए कहता है। रचना बैठ जाती है। रमेश बाइक चलाने लगता है। लगभग दस मिनट के बाद रचना, बस बस यही मुझे उतार दो रमेश। बाइक रोकता है। यहां यहां कहां जाओगी? यहां तो कब्रिस्तान है। रचना मुस्कुराती हुई, कब्रिस्तान के दूसरी तरफ तो देखो रमेश। अरे हां, वहां तो बहुत से मकान हैं। रचना इशारा करते हुए, उस बड़ी वाली बिल्डिंग में ही मेरा फ्लैट है। रमेश, अच्छी बात है रचना, वैसे मुझे यहां तक छोड़ने के लिए thank you so much. Ramesh मुस्कुराते हुए, अरे कोई नहीं, अब ये तो रास्ते में था, बस यहां से पांच मिनट में मैं अपने फ्लैट पर भी पहुंच जाऊंगा। रमेश अपनी बाइक स्टार्ट करने की कोशिश करता है, तभी रचना, वैसे अगर आप बुरा ना माने तो मैं क्या आपके साथ हर रोज आ जा सकती हूं? रमेश, हाँ ठीक है, मैं कल यहां चार बजकर पांच मिनट पर आ जाऊंगा। आप यहीं पर रहना, आपको ऑफिस लेते चलेंगे।
और रात में एक बजे आप पार्किंग में खड़ी रहना तो वापस से यहां पर छोड़ भी देंगे। रचना खुश होते हुए, हाँ हाँ ठीक है, कल मैं आपका इंतजार यहीं पर करूंगी। रमेश बाइक स्टार्ट करके चला जाता है। अपने फ्लैट पर पहुंचते ही टीवी देखते देखते सो जाता है। अगले दिन उठकर वही रोज का काम करता है, फिर शाम को चार बजे अपने फ्लैट से निकल लेता है। लगभग पांच मिनट के बाद वह रचना के बताए हुए जगह पर पहुंच जाता है। कुछ देर अगल बगल देखने के बाद भी उसे रचना दिखाई नहीं देती। थोड़ी देर तक वह इंतजार करने का निश्चय करता है। तभी इत्तेफाक से रमेश की नजर कब्रिस्तान की तरफ जाती है। धीरे धीरे जैसे कोई कोहरे में से बाहर की तरफ कोई निकल रहा था। कुछ देर में स्थिति स्पष्ट हो जाती है। वह कोई दूसरा नहीं बल्कि रचना ही रहती है। आज के लिए बस इतना ही। इसका दूसरा पार्ट जल्दी ही आएगा। और आप दोस्तों, यह स्टोरी कहां से सुन रहे हैं, कमेंट में अपना एड्रेस जरूर बताएं। धन्यवाद।